साथियों विश्व भारती तो अपने आप में ज्ञान का वो उन्मुक्त समंदर है जिसकी नीव ही अनुभव आधारित सिख्षा के लिए रखी गई ज्ञान की क्रियेटिविटी की कोई सिमा नहीं होती है इसी सोच के साथ गुरुदेव ने इस महान विश्व विद्याले की स्थापना की थी आपको ये भी हमेशा याद रखना होगा कि ज्ञान विचार और स्किल स्टेटिक नहीं है पत्थर की तरह नहीं है स्थीर नहीं है ये जिवन्त है ये सतत चलने वाली प्रक्रिया है और इसमें कोर्स करेक्शन की गुंजाइज भी हमेशा रहेगी प्रोग्रेसिव अन्फोल्मेंट लेकिन नौलेज और पावर दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ आते हैं जिस प्रकार सत्ता में रहते हुए सईयम और संबेदंसिल रहना पड़ता है रहना जरूरी होता है उसी प्रकार हर विद्वान को हर जानकार को भी उनके प्रती जिम्मेदार रहना पड़ता है जिनके पास वो शक्ति है आपका ज्यान सिर्फ आपका नहीं बल्कि समाज की देश की अरे भावी पीडियों की भी वो धरोर है आपका ज्यान आपकी स्कील एक समाज को एक राष्ट को गवरवानुवित भी कर सकती हैं और वो समाज को बदनामी और बरबादी के अंदकार में भी धकेल सकती है इतिहास और वरतवान में ऐसे अनेक उधारण हैं आप देखिए जो दुनिया में आतंग फ्यला रहे हैं जो दुनिया में हिंसा फ्यला रहे हैं उनमें भी कई highly educated highly learned highly skilled लोग हैं दूसरी तरफ ऐसे भी यह लोग हैं जो कोरोना जैसी महामारी से दुनिया को मुक्ति दिलाने के लिए दिन रात अपनी जान की बाजी लगा देते हैं अस्पतालों में डटे रहते हैं प्रयोग सालाओं में जूटे हुए हैं यह सिर्फ विचारधारा का प्रस्ण नहीं है मुल बातो माइंड सेट का है आप क्या करते हैं इस बात पर निर्फर करता है कि आपका माइंड सेट पॉजिटिव है या नेगेटिव है स्कोप दोनों के लिए है रास्ते दोनों के लिए उपन है आप समस्या का हिस्सा बनना चाहते हैं या फिर समाधान का ये तै करना हमारे अपने हाथ में होता है अगर हम उसी शक्ति उसी सामरते उसी बुद्धी उसी वैपव को सतकार्यके के लिए लगाएंगे तो परणाम एक मिलेगा दुष्कर्म के लिए लगाएंगे तो परणाम दुष्कर्म मिलेगा अगर हम ही सिर्फ अपना हीत देखेंगे तो हम हमेशा चारों तरफ मुसीबते देखते आएंगे, समस्याय देखते आएंगे, नाराज़्गी देखते आएंगे, आक्रोष नजर आएगा. लेकिन अगर आप खुद से उपरूट करके, अपने स्वार्थ से उपरूट करके, नेशन फर्स की एप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तो आपको हर समस्या के बीच में भी सॉलूशन ढून देने का मन करेगा, सॉलूशन नजर आएगा, बूरी शक्तियों में भी आपको अच्छा ढून देने का, उसमें से अच्छाई का परिवर्तन का मन करेगा, और आप सित्या बढ़लेगे भी, आप स्वयम भी अपने आप में एक सॉलूशन बन करके उपरेंगे. अगर आपकी नियत साब है, और निश्ठा माँ भारती के प्रती है, तो आपको हर निर्णे, आपको हर आच्रण, आपको हर कृती, किसी ने किसी समस्या के समाधान की तरफ ही बढ़ेगा, सफलता और असफलता हमारा वर्तमान और भविश्चताई नहीं करती है, हो सकता है, आपको पिसी फैसले के बाद जैसा सोचा था, वैसा प्रणाम न मिले, लेकिन आपको फैसला लेने में डरना नहीं चाहिए, एक युवा के रूप में, एक मनुष्य के रूप में, जब कभी हमें फैसला लेने से डर लगने लगे, तो वो हमारे लिए सबसे बड़ा संकट होता है, अगर फैसले लेने का होसला चला गया, तो मान लीजिए का आपकी युवानी चली गई है, आप युवा नहीं रहे हैं, जब तक भारत के युवा में नया करने का, रिस्क लेने का, और आगे बढ़ने का जज़वा रहेगा, तब तक कम से कम, मुझे देश की भविश्की चिंता नहीं है, और मुझे जो देश युवा हो, 130 करोड आबादी में, इतनी बड़ी तादाद में युवा शक्ती हो, तो मेरा भरोशा और मजबूत हो जाता है, मेरा विस्वास और मजबूत हो जाता है, और इसके लिए आपको जो सपोर्ट चाहिए, आपको जो माहोर चाहिए, उसके लिए मैं खुद भी और सरकार भी इतना ही नहीं, 130 करोड का संकल्पों से भरा हुआ सप्रों से लेकर के जीने वाला देश भी आपके समर्थन में खड़ा है। साथियों, विश्व भारती के 100 वर्ष के इतिहासिक अउसर पर जब मैंने आप से बात की थी, तो उस दरान भारत के आत्म सम्मान और आत्म निर्भरता के लिए आप सभी युवाओं के योगदान का जिक्र किया था। यहां से जाने के बात, जीवन के अगले पड़ाव में आप सभी युवाओं को अनेक तरह के अनुभव मिलेंगे। साथियों, आज जैसे चत्रपति सिवाजी महाराग की जेनती का हमें गर्व हैं, वैसे ही मुझे आज धर्मपाल जी की आद आती हैं, महान गांदीवादी धर्मपाल जी, आज महान गांदीवादी धर्मपाल जी की भी जन्म जेनती है। उनकी एक रचना है, the beautiful tree indigenous Indian education in the 18th century, आज आप से बात करते हुए मैं इस पवित्र धाम में जब आप से बात कर रहा हूँ, तो मेरा मन करता है उसका जिक्र मैं जुरूर करूँ, और बंगाल की धरती, उर्जावान धरती के बीच जब बात कर रहा हूँ, तब तो मेरे स्वाभा भाविक मन करता है, कि मैं जुरूर धर्मपाल जी के उस विशे को मैं आपके सामने रखो, धर्मपाल जी ने इस पुस्तक में, इस पुस्तक में धर्मपाल जी ने थौमस मुंद्र उद्वारा किये गए, एक राष्ट्रिय शिक्षा सर्वे का ब्योरा दिया है, 1820 में कि इस शिक्षा सर्वे में कई ऐसी बाते हैं, जो हम सब को हैरान भी करती हैं और गवरों से भर देती हैं, उस सर्वे में भारत की साक्षर्ता दर बहुत उंची आंकी गई थी, सर्वे में ये भी लिखा था गया था, कि कैसे हर गाउं में एक से जादा गुरुकुल थे, और जो गाउं के मंदिर होते थे, वो सिर्फ पुजापाट की जगा नहीं, बेश शिक्षा को बढ़ावा देने वाले, शिक्षा को प्रोथसान देने वाले, एक अत्यंत्र पवित्र कारिय से भी गाउं के मंदिर जुड़े हुई रेते थे, वे भी गुरुकुल की परमप को आगे बढ़ाने में, बल देने में प्रयास करते थे.